Hi folks, welcome to my channel Knowledge with Pingpacer. So basically आज का जो ये टॉपिक होगा, मैंने लास्ट वीडियो में पार्ट फोर में मैंने आपको दिखाया था कि हम किस तरह से Query Function में हम सम का यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो आज भी हमारा सेम ही टॉपिक रहेगा बट थोड़ा डिफरेंट वे में रहेगा। तो आज का जो टॉपिक है कि हम सम को यूज़ करेंगे लेकिन पार्टिकुलर फिल्टरेशन के हिसाब से करेंगे, मतलब WHERE clause को लगा के हम पार्टिकुलर जो फिल्टर है उसके ऊपर में हम इसको यूज़ करेंगे। सपोज आपके पास ये डेटा है, राइट, तो आपको बोल रहा है कि भाई मुझे ये जो पर्पस स्टॉक है, ये स्टॉक के ऊपर में मुझे सम कर ये इसका सेलिंग प्राइस कितना है वो दिखाओ। मुझे ये कॉन्ट्रैक्ट है, ये कॉन्ट्रैक्ट के बेस में मेरा सेलिंग प्राइस कितना गया है वो दिखाओ। मेरा जो यहाँ पे, अ, वर्क ऑर्डर है, वर्क ऑर्डर के बेस में मेरा सेलिंग प्राइस कितना है वो दिखाओ। तो ये आपको बोल सकता है। तो कुछ भी नहीं करना है, सिंपल मुझे क्या करना है, फिल्टर लगा देना है। मैंने लास्ट वीडियो में जैसे बताया था कि हम पूरा डेटा में से पूरा जो डेटा है, ये डेटा का सेलिंग प्राइस कितना है, ये डेटा का डिस्काउंट प्राइस कितना है, वो मैंने आपको दिखाया था। आज मैं दिखाऊंगा कि पार्टिकुलर स्टॉक का सेलिंग प्राइस कितना है, पार्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट का सेलिंग प्राइस कितना है, पार्टिकुलर, अ, वर्क ऑर्डर का सेलिंग प्राइस कितना है, वो मैं आपको आज दिखाऊंगा। तो बेसिकली जैसा जैसा आपको कंपनी बोलेगा वैसा वैसा आपको काम करना है। आप कुछ भी कर सकते हो, सिर्फ आपका लॉजिक सीखने से आप कुछ भी कर सकते हो। और मैं जो, जो आपको बता रहा हूं इसी के ऊपर मैं आपको पूछेगा, इससे बाहर कुछ नहीं पूछता है, ठीक है। तो मुझे कंपनी बोल रहा है या मुझे इंटरव्यूअर बोल रहा है कि मुझे स्टॉक के बेसिस में कितना सेलिंग प्राइस हुआ है वो मुझे करके दिखाओ। तो चलिए करते हैं। तो पहले मैं क्या करूंगा, मैंने ऐसे बना लिया, ठीक है, कि purpose stock contract work order. Stock का मुझे सम निकालना है कितना है, कॉन्ट्रैक्ट का मुझे सम निकालना है कितना है, वर्क ऑर्डर का मुझे सम सेलिंग प्राइस निकालना है कितना है, ठीक है। मैं यहाँ पे एक काम कर देता हूँ, यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ इस तरह से, मैं इसको कर देता हूँ selling price. Okay guys, selling price, sum का जो सेलिंग प्राइस है वो मुझे दिखा देगा। तो अब मैं यहाँ पे करूंगा कि, अ, जो मेरा ये स्टॉक है, ये स्टॉक का मेरा कितना सेलिंग प्राइस है, अ, स्टॉक के बेसिस में मेरा कितना सेलिंग हुआ है, सेलिंग प्राइस कितना है वो मुझे देखना है। तो कुछ नहीं करना है, मैं यहाँ पे का, क्या करूंगा, Query Function लगाऊंगा, इक्वल्स टू <clears throat> query, query करने के बाद ब्रैकेट ओपन, क्या लूंगा मैं, इस सीट में आ जाऊंगा, इसका नाम क्या है, डेटा। तो चलिए लेते हैं डेटा। डेटा लेने के बाद एक्सक्लेमेटर साइन करने के बाद डेटा ऑब्वियसली ए वन से स्टार्ट है और डब्ल्यू ए वन से स्टार्ट है, ए वन से स्टार्ट है अप टू डब्ल्यू कहां तक है, एकदम थ्री जीरो जीरो वन तक है, क्योंकि मैंने लास्ट चार वीडियो में मैंने आपको वही बताया, ठीक है, सेम ही तो डेटा है। तो ए वन से लेकर मैं करूंगा डब्ल्यू थ्री जीरो जीरो वन करने के बाद कॉमा दूंगा, double quotes open and close करूंगा। अब मैं यहाँ पे क्वेरी लिखूंगा, क्या करूंगा, पहले मैं पूरा टेबल को सिलेक्ट करूंगा, यानी सेलेक्ट, सेलेक्ट करने के बाद अब मैं सम करूंगा किसको, सेलिंग प्राइस को। तो मुझे तो सेलिंग प्राइस सम करने के लिए बोल रहा है ना, लेकिन वो बोल रहा है कि सेलिंग प्राइस सम करो, लेकिन किसके बेसिस में करो, मुझे बोल रहा है कि ये स्टॉक के बेसिस में करो। तो पहले मैं देख लेता हूं मेरा सेलिंग प्राइस क्या है, क्यू, क्यू के अंडर में है, राइट, क्यू क्यू कॉलम में, राइट। तो अब मैं इसको क्या करूंगा, मैं यहाँ पे सेलेक्ट सम ब्रैकेट में मैं दे दूंगा यहाँ पे क्यू ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, स्टॉक के बेसिस में करो, तो वेयर, वेयर। अब मैं यहाँ पे देखूंगा कि स्टॉक कौन सा जगह में है, स्टॉक कौन सा कॉलम में है। स्टॉक मुझे दिख रहा है पर्पस के अंडर में है, डी कॉलम में, बस। तो मैं यहाँ पे कर दूंगा where D equals to single quotes open and close. Obviously जो भी मेरा कैरेक्टर होगा वो मुझे सिंगल कोट्स के अंडर में लिखना है, तो मैं स्टॉक के बेसिस में करूंगा, बस स्टॉक के बेसिस में मैं कर दिया। जैसे मैं इंटर करूंगा तो मेरा वहां पे आ जाएगा, मेरा वो वहां पे आ जाएगा, उसका सेलिंग प्राइस आ जाएगा, ठीक है दोस्तों, समझ में आया। तो इस तरह से हम इसमें इसको कर सकते हैं, ओके। अब, अब जो मेरा है, अब मुझे देखना है कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस में मुझे अब देखना है, राइट। कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस में मुझे अब देखना है, तो कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस में मुझे अब देखना है। मैं एक काम करता हूँ, इसको ड्रैग कर लेता हूँ, ठीक है। ड्रैग करने से क्या आता है देखता हूँ, कुछ नहीं आया। ओके, मैं फिर से यहाँ पे इसको ड्रैग कर लेता हूँ। ओके, ड्रैग करने से कुछ नहीं आता है, कोई बात नहीं। तो मैं इसको यहाँ से फिर से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी, कंट्रोल सी करने के बाद मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। सेम ही तो निकलेगा, खाली यहाँ पे क्या करना है, स्टॉक को हटा के मुझे यहाँ पे कर देना है कॉन्ट्रैक्ट, तो कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस में वो निकल जाएगा, ठीक है। यस, तो कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस में मेरा इतना आ रहा है, स्टॉक के बेसिस में मेरा इतना आ रहा है। अब मेरा लास्ट है वर्क ऑर्डर, तो वर्क ऑर्डर के बेसिस में मैं देख लेता हूँ क्या आ रहा है। वर्क ऑर्डर के बेसिस में मेरा सेम चीज जाएगा, यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे सिर्फ इसको फिल्टरेशन को चेंज कर देना पड़ेगा। फिल्टरेशन को मेरा यहाँ पे चेंज करना है वर्क, फिर यहाँ पे करना है ऑर्डर, ठीक है। जैसे मैं इंटर करूंगा तो मेरा वो भी आ जाएगा। ओ माय गॉड, तो मैं देख रहा हूँ स्टॉक का इतना सेलिंग प्राइस हुआ है, जो भी प्रोडक्ट स्टॉक का निकला है, बे-, बे-, सेल हुआ है, उसका सेलिंग प्राइस इतना है, इतना प्राइस में वो सेल हुआ है, टोटल प्राइस में इतना सेल हुआ है। कॉन्ट्रैक्ट में भी सेम है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट में ज्यादा है, स्टॉक से ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट का दिखा रहा है, राइट, स्टॉक से ज्यादा मेरा कॉन्ट्रैक्ट का दिखा रहा है और वर्क ऑर्डर में जीरो दिखा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हम डेटा को एनालिसिस कर सकते हैं। आपको ज्यादा कितना टाइम लगा, हार्डली एक दो मिनट, दो या तीन मिनट का काम हुआ है। तो इस तरह से आप अगर सीख लोगे तो आप इजीली इसको कर सकते हो। तो मेरा जो ये सम का बेसिस में मैं दो वे में आपको दिखाया। पार्ट फोर का जो वीडियो है उसमें मैं टोटल डेटा में से मेरा कितना सेलिंग प्राइस, पूरा टोटल सेलिंग प्राइस कितना हुआ है पूरा डेटा में से, वो सम यूज करके मैंने आपको दिखाया, ठीक है। पार्ट फोर का वीडियो अगर आपने part one, part two, part three, part four नहीं देखा होगा तो मेरा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वो आप देख लेना, वहां से पहले वो देखना फिर इसको देखना। और इस वाले टॉपिक में हमने क्या सीखा है कि मेरा जो स्टॉक के बेसिस में कितना सेलिंग हुआ है, प्रोडक्ट कितना selling price, total selling price stock के बेसिस में कितना हुआ है वो मेरा है, कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस में कितना हुआ है वो मेरा है, वर्क ऑर्डर के बेसिस में कितना है वो मेरा हुआ है। ओके दोस्तों, आई होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। कोई भी प्रॉब्लम होगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर बोलिए। ओके दोस्तों, so thanks guys, thanks for your time.